हेलो प्यारे बच्चों, डाउट हट चैनल में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे कक्षा छठी गणित की प्रश्नावली 2.2।
प्रश्न संख्या 5 से शुरू करते हैं। किसी टैक्सी ड्राइवर ने अपनी गाड़ी की पेट्रोल टंकी में सोमवार को 40 लीटर पेट्रोल भरवाया। अगले दिन उसने टंकी में 50 लीटर पेट्रोल भरवाया। यदि पेट्रोल का मूल्य चौवालीस रुपये प्रति लीटर था तो उसने पेट्रोल पर कुल कितना व्यय किया? तो बच्चों पहले यहाँ पर हम निकालेंगे कुल पेट्रोल कितना उसने गाड़ी में डलवाया है और फिर हम उसका मूल्य निकालेंगे। सोमवार को पेट्रोल भरवाया 40 लीटर। अगले दिन या मंगलवार को हम कह सकते हैं, या अगले दिन भी लिख सकते हैं आप, को पेट्रोल भरवाया। कितना भरवाया? 50 लीटर। तो कुल पेट्रोल कितना हो जाएगा बच्चों? कुल पेट्रोल हो जाएगा 40 जमा 50, 90 लीटर। एक लीटर पेट्रोल का मूल्य चौवालीस रुपये। तो बच्चों 90 लीटर पेट्रोल का मूल्य कितना हो जाएगा? ज़्यादा होगा। एक लीटर पेट्रोल का मूल्य है चौवालीस रुपये, तो 90 लीटर का क्या हो जाएगा? ज़्यादा। ज़्यादा के लिए क्या करते हैं हम? गुणा चवालीस गुणा नब्बे या नब्बे गुणा चवालीस, ये हमारे पास आ जाएगा तीन हज़ार नौ सौ साठ रुपये। अतः पेट्रोल पर कुल व्यय तीन हज़ार नौ सौ साठ रुपये। प्रश्न संख्या छः है, कोई दूध वाला एक होटल को सुबह बत्तीस लीटर दूध देता है और शाम को अड़सठ लीटर दूध देता है। यदि दूध का मूल्य पैंतालीस रुपये प्रति लीटर है तो दूध वाले को प्रतिदिन कितनी धनराशि प्राप्त होगी? यहाँ पर बच्चों हम पहले कुल दूध निकालेंगे कि सुबह और शाम का कुल दूध कितना है, फिर हम कुल धनराशि प्राप्त करेंगे। होटल को सुबह दूध देता है बत्तीस लीटर, होटल को शाम को दूध देता है अड़सठ लीटर। तो पहले बच्चों निकालेंगे हम कुल दूध कि दोनों टाइम में कुल कितना दूध वो होटल को देता है। कुल दूध हो जाएगा बत्तीस जमा अड़सठ बराबर सौ लीटर। अब बच्चों हमें दूध का मूल्य दिया हुआ है पैंतालीस रुपये प्रति लीटर, ये हमें दिया हुआ है। प्रति का मतलब होता है एक, तो एक लीटर दूध का मूल्य बराबर है पैंतालीस रुपये और दूध हमारे पास है सौ लीटर, तो सौ लीटर दूध का मूल्य हो जाएगा, ज़्यादा ज़्यादा के लिए करेंगे गुणा, पैंतालीस गुणा सौ, पैंतालीस सौ रुपये। तो आता है दूधिए को प्रतिदिन पैंतालीस रुपये मिलेंगे। प्रश्न संख्या सात को करते हैं। पहला पार्ट है चार सौ पच्चीस गुणा एक सौ छत्तीस बराबर चार सौ पच्चीस गुणा छः जमा तीस जमा सौ। यहाँ यहाँ पर एक सौ छत्तीस को तोड़ के लिख लिया, छः जमा तीस जमा सौ। तो इसको हम कहेंगे बच्चों योग पर गुणन का वितरण। ये हो जाएगा हमारा योग पर गुणन का वितरण। दूसरा पार्ट है दो गुणा उनचास गुणा पचास। यहाँ पर हमने दो गुणा पचास को पहले लिख लिया, उनचास को बाद में लिख दिया। इसको बच्चों इस गुणधर्म को हम कहते हैं गुणन की क्रम विनियमता, क्योंकि यहाँ पर गुणा है और उन संख्याओं को हमने आगे पीछे किया है, उनका क्रम को हमने बदला है। यहाँ पर हमने संख्याओं के क्रम को बदल दिया है और संख्या आपस में क्या है, गुणा है, तो गुणन की क्रम विनियमता। तीसरा पार्ट है अस्सी जमा दो हज़ार पाँच जमा बीस। यहाँ पर हमने क्या किया है, संख्याओं को क्रम को बदल दिया है, लेकिन यहाँ पर संख्याएं हैं वो जोड़ में है, तो ये हो जाएगी योग की, योग होता जोड़, योग की क्रम विनियमता। तो बच्चों आपकी प्रश्नावली यहाँ पर समाप्त होती है। धन्यवाद।